हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में यहीं से प्रश्न छपेंगे। फ्रेंड्स, आज हम बहुविकल्पीय प्रश्नों के साथ साथ दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को भी देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में 2022, 2020, 19, 18, 17 और 16 में ये सभी प्रश्न आपके कई बार रिपीट हो चुके हैं। जो आज प्रश्न लिए हैं फ्रेंड्स, आप सभी के लिए पूरे किताब का एक निचोड़ है और यहीं से हंड्रेड परसेंटेज आपको गारंटी देते हैं कि इसी में से आपके सवाल 27 फरवरी को बोर्ड के एग्जाम में आएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है फ्रेंड्स आपका कि किस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। फ्रेंड्स, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। इसका ऑप्शन है बैगनी, पीला और नीला और लाल। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कंसेप्ट बताते हैं, आप इस कंसेप्ट को जरूर याद रखिएगा। आपके बोर्ड के एग्जाम में हमेशा प्रकीर्णन पूछता है, ठीक है, फिर इसके बाद विचलन पूछता है और इसके बाद में अपवर्तन पूछता है और इसके बाद में तरंग दैर्ध्य पूछता है, ठीक है। ये जो चार कंसेप्ट बता रहे हैं इसी में से बोर्ड के एग्जाम में आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पे आप लिख लीजिएगा बैगनी और इधर लिखिए लाल। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या होता है, प्रकीर्णन में जो होता है कि बैगनी का सबसे कम होता है ना, प्र, प्रकीर्णन जो होता है इसका रंग बैगनी का अधिक होता है और लाल का क्या होता है, कम प्रकीर्णन होता है। उसी तरह विचलन का बैगनी रंग का जो होता है विचलन अधिक होता है, जबकि लाल का क्या होता है फ्रेंड्स, कम विचलन होता है। इसी तरह अपवर्तन का विचलन क्या होता, अपवर्तन जो होता है बैगनी रंग का अधिक होता है, लाल रंग का कम होता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसका मतलब यहाँ से तीन का याद रखिएगा, जो बैगनी रंग होगा उसका प्रकीर्णन, विचलन, अपवर्तन तीनों क्या होता है, अधिक होता है, जबकि लाल का क्या होता है, कम होता है। तरंग दैर्ध्य में क्या होता है फ्रेंड्स, यहीं पे आपको याद रखना है कि बैगनी रंग जो होता है इसका तरंग दैर्ध्य कम होता है, जबकि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, ठीक है। तो आपको क्या याद रखना है, जैसे बैगनी रंग है इसका प्रकीर्णन हुआ, विचलन हुआ, अपवर्तन तीनों अधिक होता है बैगनी रंग का, जबकि लाल रंग का कम होता है। आपको तरंग दैर्ध्य में याद रखना है कि जो बैगनी रंग होता है उसका सिर्फ कम होता है और लाल का क्या होता है, अधिक होता है। इस कंसेप्ट को जानिएगा, इसमें से हंड्रेड परसेंटेज कर रहे हैं फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुविकल्पीय प्रश्न में जरूर आपके प्रश्न एक दो आएंगे, ठीक है। चलिए इस प्रश्न का आंसर देखिए। देखिए यहाँ पे पूछा है प्रकीर्णन सबसे कम का किसका है, यहाँ पे देखिए प्रकीर्णन किसका कम है, लाल का ना। इसका सही जवाब क्या होगा आपका, डी ऑप्शन होगा, ठीक है। तो जितने भी प्रश्न बताएंगे फ्रेंड्स इसी तरह आपको कंसेप्ट से बताएंगे, आप सभी प्रश्नों को जरूर देखिएगा और लास्ट तक वीडियो जरूर देखिएगा, जिससे आप बोर्ड की एग्जाम में अधिक से अधिक नंबर प्राप्त कर सकें। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक व्यक्ति अपने चश्मे में 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस उपयोग करता है, उस लेंस की क्षमता क्या होगी। देखिए फ्रेंड्स, ये आपको प्रश्न कई बार करवा चुके हैं कि लेंस की क्षमता को पी से दिखाते हैं, पी इक्वल टू होता है वन अपान एफ। यदि मीटर में है तो वन अपान एफ लेंगे, लेकिन आपको किस में दिया है, सेंटीमीटर में, तो यहाँ पे सौ बटा की एफ लेंगे, ठीक है। यहाँ पे सौ है और फोकस दूरी कितना है, बीस है, देखिए बीस पाँच है सौ, यानी कि आपका आया पाँच। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जब ऑप्शन देखेंगे तो आपका दिया है माइनस पाँच डी, डी का मतलब यहाँ पे फ्रेंड्स डायोप्टर है, प्लस पाँच D plus two D minus two D. अब देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहा है, माइनस में पाँच और प्लस में पाँच। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप कंसेप्ट याद रखिए, यदि आपका आंसर उत्तल लेंस है, ठीक है, क्या है, उत्तल लेंस, तो इसकी जो क्षमता होती है हमेशा प्लस में होती है, ठीक है। लेकिन जब अवतल लेंस होता है, जितने भी कंसेप्ट बता रहे हैं फ्रेंड्स आप जरूर याद रखिएगा, इसी में से प्रश्न पूछेंगे। यदि अवतल लेंस है तो किसमें होगा, क्षमता माइनस में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कौन सा लेंस है, उत्तल लेंस है, तो जो आपका पाँच आ रहा है किसमें आएगा, प्लस में आएगा, तो प्लस पाँच डी होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका, बी होगा। लेकिन जब यहीं पे प्रश्न में कहता अवतल लेंस, तो उसका आंसर क्या होता, माइनस में होता, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वेबर किस राशि का मात्रक है, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय फ्लक्स, फ्लक्स घनत्व या विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। देखिए फ्रेंड्स, वेबर को हम किससे दिखाते हैं, फाइव से, फाइव से दिखाते हैं। और वेबर जो मात्रक होता है चुंबकीय फ्लक्स का होता है, इसका राइट आंसर बी होगा। फ्रेंड्स इसके साथ में आप याद रखिएगा कि बी इक्वल टू क्या होता है, फाइव अपान ए होता है, इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। क्या होता है, B equal to five upon A, ये डायरेक्ट फार्मूला में पूछ देता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि भारतवर्ष में एसी की आवृत्ति होती है। तो फ्रेंड्स डायरेक्ट याद रखिएगा, जो भारत है, ठीक है, इंडिया है, इसमें जो आपकी आवृत्ति होती है पचास हर्ट्स को होती है। जो हमारे घर में सप्लाई आ रही है ना, उसकी सप्लाई में कितना हर्ट्स की फ्रीक्वेंसी होती है, आवृत्ति होती है, पचास हर्ट्स होता है, इसको डायरेक्ट याद रखिएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे किसी दिए गए धातु के तार की वैद्युत प्रतिरोधकता निर्भर करती है, ठीक है। देखिए जब वैद्युत प्रतिरोधकता कहेगा तो किस पे निर्भर करती है, तो ये निर्भर करती है आपके पदार्थ पर। इसको भी वीवीआई प्रश्न लगा लीजिए और जितने भी प्रश्न करें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स, आपका प्रतिरोध का फार्मूला होता है रो एल अपन, देखिए रो एल अपन ए होता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, देखिए इसको तो हम प्रतिरोध बोलते हैं, लेकिन इस रो को क्या बोलते हैं, प्रतिरोधकता बोलते हैं। और प्रतिरोधकता का मात्रक जरूर फ्रेंड्स आप याद रखिएगा क्या होता है, ओम मीटर होता है। क्या होता है, ओम मीटर होता है। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स, आप एक दो बार वीडियो को देख के इन सभी प्रश्नों को आप याद रख लीजिएगा। सभी बहुविकल्पी प्रश्न जितने करा रहे इसी में से फंसेंगे आपके, ठीक है।
चलिए अगले नंबर के सवाल को देख रहे हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एम्पियर सेकेंड मात्रक है। देखिए अब एम्पियर सेकेंड किसका मात्रक है, तो ये आपका होता है आवेश का। अब देखिए आवेश बराबर आपको पता होगा Q equal to I T होता है। इसका मात्रक क्या होता है, ये धारा है, धारा का मात्रक एम्पियर होता है। टी के समय का मात्रक क्या होता है, सेकेंड। तो एम्पियर सेकेंड किसका मात्रक हुआ आपका, आवेश का मात्रक। अब देखिए यहाँ पे चारों ऑप्शन के बारे में बता देते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे ऊर्जा का मात्रक होता है जूल। क्या होता है, याद रखिएगा जितने प्रश्न बता रहे हैं, ऊर्जा का मात्रक जूल। विभव का मात्रक फ्रेंड्स आपका होता है वोल्ट, ठीक है, विभव का मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। और धारा का मात्रक क्या होता है आपका, एम्पियर। देखिए अभी बताया ना क्या होता है, एम्पियर। जितने भी बता रहे हैं सभी को याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। सातवां नंबर का सवाल है कि एक वैद्युत बल्ब पर 220 वोल्ट एवं 100 वाट अंकित है, उसके तंतु का प्रतिरोध होगा। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। देखिए आपका P equal to होता है we square upon are. इस पे आप फार्मूला पे दो तीन सवाल जरूर लगा लीजिएगा, इसी पे देगा, ठीक है। देखिए V का मान कितना है 250 और स्क्वायर है तो इसका दो बार गुणा कर लीजिए, 250 गुणे 250 अपान यहाँ पे आर पूछ रहा है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड जब आर पूछ रहा है तो are equal to कितना हो जाएगा, 250 गुणे 250 अपान क्या हो जाएगा, पी यहाँ पे लाएंगे तो देखिए 250 और गुणे 250 अपान पी का मान कितना है, पी का मान है 100 वाट, तो यहाँ पे लिखेंगे 100। देखिए एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, पच्चीस का पच्चीस में गुणा करेंगे कितना होगा, 625, ठीक है। और देखिए यहाँ पे प्रतिरोध का मात्रक याद रखिएगा क्या होता है, ओम होता है। क्या होता है, प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। और इसको सिंबल इस तरह दिखाते हैं तो कितना आएगा आपका 625 ओम। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, बी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप याद रखिएगा प्रतिरोध का मात्रक हमेशा पूछता रहता है, इसका मात्रक कितना होगा, ओम होगा। ये देखिए शक्ति होता है ना, पी को शक्ति से दिखाते हैं, और शक्ति का मात्रक क्या होता है, वाट होता है। इसको भी साथ में याद रखिएगा, शक्ति का मात्रक क्या होता है आपका, वाट होता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। जितना भी प्रश्न करा रहे हैं फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि ये वीडियो को अंत तक देख के एक दो बार देख लीजिएगा जरूर से, इसी में सब सवाल सभी आएंगे, ठीक है। देखिए एक वस्तु उत्तल लेंस के सामने टू एफ दूरी पर रखी है तो लेंस से उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा। देखिए फ्रेंड्स जब किसी वस्तु को ना टू एफ पे रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, टू एफ पर ही बनता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, बी होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, वीवीआई प्रश्न है। क्या है कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी दिया है 12 सेंटीमीटर, ठीक है, दर्पण की त्रिज्या पूछ रहा है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फार्मूला बताते हैं, इसको जरूर आप याद रखिएगा, तो ये डायरेक्ट लग जाएगा त्रिज्या कितना होता है। देखिए त्रिज्या बराबर लिखेंगे और त्रिज्या आर बराबर कितना होता है, दो गुणे फोकस दूरी एफ होता है। तो दो गुणे एफ का मान कितना दिया है, बारह, तो कितना हो जाएगा, बारह दूना के चौबीस और सेंटीमीटर होगा। अब देखिए फ्रेंड्स ये तो था आपका सीधे आंसर, चलिए निकाल के बता दिया आपको। इसके अलावा फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि ये फार्मूला दे देता है डायरेक्ट कि फोकस दूरी एफ बराबर होता है आर बाई टू। ये फार्मूला याद रखिएगा, सीधे ऑप्शन में आपको मिल सकता है कि एफ बराबर क्या होता है, आर बाई टू, यानी फोकस दूरी बराबर वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो कि वीवीआई है, ये 2022 में प्रश्न पूछ चुका है कि चंद्रमा से देखने पर आकाश दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स चंद्रमा से यदि आप देखते हैं तो आकाश कैसा दिखाई देता है, तो आकाश आपको काला दिखाई देता है, इसको भी आप याद रखिएगा। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए जंग का रासायनिक सूत्र होता है, डायरेक्ट याद रखिए जंग का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे option F E two O three dot X H two O होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे भी दिया है F E C O three दिया है, जबकि यहाँ पे दिया है F E two O three होता है, ठीक है, डॉट एक्स एच टू होता है। तो इस जंग का जंग का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो इसका सही जवाब होगा सी। ठीक है, इसके अलावा फ्रेंड्स आप याद रखिएगा जो H two S O four होता है ये तेजाब का सूत्र होता है, किसका होता है, जिसे सल्फ्यूरिक अम्ल बोलते हैं, और ये तेजाब का सूत्र है, इसको भी साथ में आप जरूर याद रखिएगा। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए आपका पीएच मान जो निकालना होता है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पीएच से संबंधित एक सवाल दे सकता है आपके बोर्ड के एग्जाम में। अब देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे कि एक विलयन में हाइड्रोजन आयन का सांद्रण एक गुणे दस माइनस सात मोल प्रति लीटर है, विलयन का पीएच मान होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हाइड्रोजन आयन देने का मतलब H प्लस आयन दिया है, यदि H प्लस हाइड्रोजन आयन देगा और पीएच मान पूछेगा आपको तो जो मोल दिया रहेगा ना, तो इस पे जो घात रहेगा, देखिए यहाँ पे ये जो घात रहेगा यदि माइनस में रहेगा तो इसका आंसर आप प्लस में बताइएगा। ठीक है, यदि ये प्लस में रहेगा तो इसका आंसर किस में बताएंगे, माइनस में बताएंगे। तो यहाँ पे माइनस सात है तो इसका पीएच मान क्या हो जाएगा, प्लस सात होगा, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, बी होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि मिश्र धातु कांसा में होता है। ठीक है, ऑप्शन है C U S N, C U Z N, A L Z N या जेड एन एस एन। देखिए फ्रेंड्स जो कांसा होता है ना, अब इसको याद कैसे रखेंगे, देखिए सा है ना तो इसका मतलब स आएगा है ना, फिर इसके बाद का है ना तो का से सी आएगा, सी यू. तो देखिए सी यू हो गया, यहाँ पे एस एन हो गया, यानी कि कांसा में क्या होता है, सी यू एस एन होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए होगा, यानी कॉपर और टीन होता है। कांसा में क्या होता है फ्रेंड्स, कॉपर और टीन होता है। इसको जैसे ट्रिक से बताए हैं आप इसी प्रकार से याद रखिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में सवाल गलती नहीं कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
चौदहवां नंबर का सवाल है कि साबुन में झाग उत्पन्न करने वाले पदार्थ हैं, यानी साबुन में हम क्या मिलाते हैं जिससे हमें झाग प्राप्त होता है। इसको फ्रेंड्स आप याद रखिएगा, साबुन में यदि हम रेजिन मिला दें तो हमें झाग मिलता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी। तो साबुन में यदि हम रेजिन मिलाते हैं तो हमें क्या मिलता है, झाग उत्पन्न होने लगता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए इसको भी ट्रिक से बताएंगे आपको कैसे याद रख सकते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, जलीय विलयन होता है। देखिए सल्फर बनाएंगे यस ऑक्साइड का मतलब ओ टू, यानी सल्फर डाइऑक्साइड का फार्मूला होता है यस ओ टू। देखिए फ्रेंड्स एक चीज़ यहाँ पे याद रखिएगा कि अधातुओं के अधातुओं के ऑक्साइड जो होते हैं ना वो होता है अम्लीय होते हैं, और धातुओं के ऑक्साइड क्या होते हैं, क्षारीय। यहाँ पे जो सल्फर है तो ये क्या है आपका अधातु है, ठीक है, क्या है अधातु। तो अधातुओं के ऑक्साइड क्या कहलाते हैं आपके, अम्लीय होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ए। लेकिन यहीं पे धातु रहता है, जैसे आपका सोडियम रहता है, मैग्नीशियम रहता है, इस प्रकार से तत्व रहते हैं, तो इसका ऑक्साइड जो होता है तो आपका क्षारीय बन बन जाता है। इसको आप याद रखिएगा फ्रेंड्स। इसके साथ में आप यहाँ पे एक याद रखिए यौगिक का नाम, जैसे A L two O three, A L two O three जो होता है एक उभयधर्मी होता है, इसको जरूर याद रखिएगा। ये उभयधर्मी से यदि प्रश्न बनेगा आपका तो यही पूछता है कि A A L two O three क्या है, तो एक उभयधर्मी है, ठीक है फ्रेंड्स। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स आप इसको जरूर एक दो बार वीडियो देख के याद जरूर रखिएगा, ठीक है। आपके सामने सोलहवां नंबर का सवाल है, H two S O four विलयन का पीएच मान होता है। देखिए friends H two S O four जो है अभी बताएं आपको किसका ये फार्मूला है, तेजाब का है, ठीक है। और ये होता है एक अम्ल होता है, अम्ल का पीएच मान क्या होता है, सात से कम होता है। तो अम्ल का पीएच मान क्या होता है, सात से कम, तो इसका सही जवाब होगा सी, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए शुद्ध जल का पीएच मान पूछेगा आपका तो शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है, और क्षार रहेगा तो उसका पीएच मान क्या होगा, सात से अधिक, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यह आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, ये भी वीवीआई प्रश्न है। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन सभी प्रश्नों को आप जरूर याद रखिए। देखिए बेकिंग पाउडर को गर्म करने से कौन सी गैस निकलती है, तो फ्रेंड्स जब बेकिंग पाउडर को हम गर्म करते हैं तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलती है, तो इसका सही जवाब होगा आपका सी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे जर्मन सिल्वर में कौन सी धातु नहीं होती है। फ्रेंड्स इसको भी आपको ट्रिक से बताते हैं कि इसका ऑप्शन कैसे आप याद रखेंगे। जर्मन सिल्वर में कौन सी धातु नहीं होती है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सिल्वर आ रहा है ना, तो जर्मन सिल्वर जो यौगिक है इसमें आपका सिल्वर ही नहीं होता है, और सिल्वर का सिंबल होता है एजी, ठीक है, यानी कि जर्मन सिल्वर में आपका एजी नहीं होता, इसी को याद रखिएगा। तो जर्मन सिल्वर में पूछता है कौन सी धातु नहीं होता है, तो क्या नहीं होता आपका, एजी नहीं होता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका सी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि निम्न में सजातीय युग्म कौन सा है, यानी इसमें बताना है देखिए सजातीय युग्म कौन सा है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे C H four C two H four दिया है, C H three O H, C H three C H O. देखिए फ्रेंड्स, आपको सजातीय युग्म पहचाना तो कैसे पहचान करेंगे, इसका भी एक ट्रिक है। देखिए यहाँ पे ओ एच दिया है, यहाँ पे क्या लास्ट में ओ एच तो दिया नहीं है, सी एच ओ दिया है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन नहीं हो सकता। अब देखिए यहाँ पे ओ एच तो दिया है, लेकिन यहाँ पे ओ एच दिया है नहीं, यहाँ पे ओ दिया है, तो इसका मतलब ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सी एच ओ है, यहाँ भी सी एच ओ है, तो जब दोनों ये मिल जाएंगे आपके तो ये हो जाते हैं एक सजातीय ना, यानी क्या हो गए, सजातीय युग्म हो गए। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, सी वाला होगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं यहाँ पे कि एथिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम क्या होता है। देखिए फिर ए, एथिल है, इसे ए, देखिए इसको टिक से कैसे याद रखेंगे, जब एथिल दिया है तो एथिल होगा और एल्कोहल का नाल होता है लास्ट में, एल्कोहल का क्या जोड़ेंगे नाल, तो एथेनॉल हो जाएगा ना, मतलब आल जोड़ते हैं, ठीक है, आल आपको पता होगा एल्कोहल का क्या जोड़ते हैं आल, तो एथेन में हम एथिल में क्या जोड़ेंगे आल, तो एथेनॉल हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, ए होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। इक्कीसवां नंबर का सवाल है कि पित्त रस का स्राव होता है, यानी पित्त रस का स्राव कहाँ से होता है। तो देखिए जो पित्त रस होता है फ्रेंड्स, इसका स्राव हमेशा यकृत से होता है, इसका सही जवाब यकृत होगा। फ्रेंड्स एक सवाल और बनता है कि जठर रस एक पूछता है, जठर, कंफ्यूजन मत कीजिएगा एग्जाम के समय, जठर रस एक होता है, यदि जठर रस ऑप्शन में रहेगा तो जठर रस का स्राव कहाँ से होता है, तो अज्ञा अग्न्याशय से होता है। लेकिन पित्त रस पूछेगा तो इसका कहाँ से होगा, यकृत से होगा। तो पित्त रस का कहाँ से होता है, यकृत से, और जठर रस का कहाँ से होता है, अग्न्याशय से। इसको साथ में आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अब अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे अगला नंबर का सवाल है कि हीमोग्लोबिन का महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, यानी हीमोग्लोबिन किसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो फ्रेंड्स इसका देखिए आपका होगा श्वसन, इसका आंसर क्या होगा, श्वसन, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन किसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, तो श्वसन के कार्य में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। अब आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो तेईस नंबर का है कि मनुष्य में उत्सर्जी अंग है, यानी मनुष्य में जो उत्सर्जी अंग का मतलब होता है कि जो अपशिष्ट पदार्थ शरीर को बाहर निकालता है वो उत्सर्जी अंग होता है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए त्वचा भी दिया है, यकृत भी दिया है, फेफड़ा भी दिया है, लेकिन इसमें जो मनुष्य में उत्सर्जी अंग यहाँ पे ऑप्शन में है तो सी होगा, क्योंकि यहाँ से मलमूत्र जो होता है वृक्क के माध्यम से बाहर निकाल निकलता है। इसका सही जवाब क्या होगा आपका, उत्सर्जी अंग कौन है, वृक्क है, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स पौधों में कायिक प्रवर्धन के लिए कौन सा भाग अधिक अनुकूल होता है। देखिए कायिक प्र, कायिक प्रवर्धन का मतलब फ्रेंड्स ये होता है कि जब किसी पौधा के तना को काट के हम दूसरे जगह लगा देते हैं, वहाँ से नया पौधा बन जाता है, तो वो कायिक प्रवर्धन के अंतर्गत आता है। तो इसमें जो अधिक अनुकूल जो भाग होता है वो भाग होता है तना। जैसे गुलाब का फूल है, गुलाब के डंठी को काट के यदि दूसरे जगह लगा देंगे तो एक नया गुलाब का पौधा बन जाता है। तो क्या होता है आपका कायिक प्रवर्धन के अंतर्गत ही आता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, ए होगा।
आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मनुष्य में पाई जाने वाली मिश्रित ग्रंथि है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अब यहाँ पे मिश्रित ग्रंथि आप जरूर याद रखिएगा। यहाँ पे ऑप्शन दिया है पिट्यूटरी ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, अग्न्याशय ग्रंथि या एड्रिनल ग्रंथि। तो फ्रेंड्स मिश्रित जो ग्रंथि होती है वो आपका अग्न्याशय ग्रंथि होता है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? सी होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो कि वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, ये भी आपके कि गुणसूत्र किस पदार्थ के बने होते हैं। तो फ्रेंड्स जो गुणसूत्र होते हैं आपके डीएनए और प्रोटीन से मिलकर बने होते हैं, इसको जरूर याद रखिएगा। तो आपका गुणसूत्र किससे बना होता है? डीएनए उसमें होता है और प्रोटीन होता है। ठीक है, तो डीएनए और प्रोटीन से मिलकर गुणसूत्र का निर्माण होता है। ठीक है फ्रेंड्स, और याद रखिएगा जो मनुष्य होता है उसमें गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? छियालीस होता है। ठीक है, कितना होता है फ्रेंड्स? छियालीस। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं। ठीक है, मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं? तो आपको ये तो प्रश्न एकदम याद हो गया होगा, इसलिए कि प्रश्न कई बार करवा चुके हैं आप सभी को कि मास्टर ग्रंथि आपको पीयूष ग्रंथि को कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका डी। तो मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं फ्रेंड्स? तो पीयूष ग्रंथि को कहते हैं। ठीक, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो कि वीवीआई प्रश्न है, इस पे इसको भी आप याद रखिएगा कि पौधों में भोजन का स्थानांतरण कौन करता है। देखिए फ्रेंड्स, एक होता है जाइलम, एक होता है फ्लोएम। तो फ्रेंड्स देखिए जाइलम से आप ज और ल को ले लीजिए तो आपका जल हो जाएगा। क्या होगा? जाइलम का जल हो जाएगा। ठीक, ज और ल लेंगे तो जल हो गया। तो पौधों में जल का परिवहन कौन करता है? यदि पौधों में जल का परिवहन जाइलम करता है तो इसका सही जवाब आपका जाइलम होता। लेकिन यहाँ पे पूछा है फ्रेंड भोजन का स्थानांतरण कौन करता है? तो भोजन का स्थानांतरण फ्लोएम करता है। यदि आपको जाइलम याद है तो उसका उल्टा आप फ्लोएम याद रखिएगा। देखिए जाइलम से याद रखिए जल, जल का वहन कौन करता है? तो जाइलम करता है। और भोजन का स्थानांतरण कौन करता है? तो फ्लोएम करता है। तो इसमें पूछा है भोजन का स्थानांतरण, तो इसलिए इसका सही जवाब आपका होगा बी। ठीक है फ्रेंड्स, आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि मुकुलन पाया जाता है। यह भी वीवीआई प्रश्न है। ठीक है, जीव विज्ञान का वीवीआई प्रश्न है कि मुकुलन पाया जाता है। तो फ्रेंड्स जो मुकुलन की प्रक्रिया पाई जाती है वो हाइड्रा में पाई जाती है। तो इसका सही जवाब आपको होगा हाइड्रा। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका तीस, तीस नंबर का सवाल है कि निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदल जाता है। ठीक है, देखिए निषेचन के बाद पुष्प का कौन सा भाग फल में बदलता है फ्रेंड्स? तो इसका सही जवाब होगा अंडाशय। अंडाशय जो होता है, यदि निषेचन होता है, निषेचन के बाद जो अंडाशय होता है किसमें बदलता है? फल में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे तीस महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न आपको कराए हैं। चलिए फ्रेंड्स अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को देखते हैं। ठीक है, आपका फ्रेंड्स सवाल है, देखिए ये आपके यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर वायरल किया गया है उसमें यह प्रश्न पूछा गया है और यही बोर्ड के एग्जाम में आ सकता है। तो इस प्रश्न को आप जरूर पूरा देखिएगा और समझाएंगे, उसको आप याद भी कर लीजिएगा। देखिए आपका प्रश्न क्या है कि वायुमंडलीय अपवर्तन क्या है, वायुमंडलीय अपवर्तन पर आधारित निम्न घटनाओं को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तारों का टिमटिमाना और अग्रिम सूर्योदय तथा विलंबित सूर्यास्त, ठीक है। अब देखिए इसमें प्रश्न आपको कैसे याद रखना है। देखिए वायुमंडलीय अपवर्तन क्या होता है आप इसको समझिए। जैसे वायुमंडल होता है उसमें अनेक प्रकार की परतें होती हैं और धूल कण होता है। जब प्रकाश की किरण उस पर चलती है तो उस धूल के कणों से टकरा कर क्या होता है कि प्रकाश के जो किरणें होती है उसका परावर्तन होता रहता है, जिसके कारण हमें क्या वस्तुएं क्या होती है, हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देती है, ठीक है। तो जो यहाँ पे वायुमंडलीय अपवर्तन है, देखिए वायुमंडल की गर्म वायु तथा ठंडी वायु की परतें, यानी वायुमंडल में क्या होता है, गर्म वायु भी होता है और ठंडी वायु भी होता है, उनकी परतें होती है। उन परतों के कारण प्रकाश में क्या होता है, अपवर्तन हो, होता है। अपवर्तन होने के कारण जो वायुमंडलीय अपवर्तन जिसे कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स क्या है वायुमंडलीय अपवर्तन कि वायुमंडल में अनेक प्रकार की परतें, जैसे गर्म परत होता है और उसके बाद ठंडा परत होता है। जब उसमें प्रकाश की किरणें चलती है तो उसमें कण होते हैं, उन कणों से टकराने के बाद उन कणों प्रकाश की किरणों का क्या होता है, अपवर्तन होता है। जो अपवर्तन होता है उसे हम क्या कहते हैं, वायुमंडलीय अपवर्तन कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ गया होगा, इसको आप लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। फ्रेंड्स इसके बाद आपका है कि वायुमंडलीय अपवर्तन पर आधारित जो घटनाएं हैं इसको भी आप याद रखिएगा, जैसे तारों का टिमटिमाना, अग्रिम सूर्योदय तथा विलंबित सूर्यास्त जो होता है इसको साथ में आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। ये एग्जाम्पल के तौर पे आप लिख दीजिएगा कि वायुमंडलीय अपवर्तन की घटना में क्या लिखेंगे, तारों का टिमटिमाना। और कभी-कभी बहुविकल्पीय प्रश्न में पूछ भी लेता है कि तारों का टिमटिमाना किसके कारण होता है, तो ये होता है आपके अपवर्तन के कारण, ठीक है। ऑप्शन में डायरेक्ट अपवर्तन प्रकिरण ये सब मिलता रहता है। तो तारों का टिमटिमाना किस घटना पर आधारित है, तो अपवर्तन के आधार पर आधारित है। ये बहुविकल्पीय प्रश्न में कई बार पूछा जा चुका है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अब देखते हैं हमें कि तारों का टिमटिमाना क्या कहलाता है। देखिए तारों का टिमटिमाना जो होता है वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण होता है। तो इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा कि तारों का टिमटिमाना किस का, किसके कारण होता है, तो अपवर्तन के कारण होता है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स वायुमंडल में विभिन्न प्रकार के क्या होते हैं, घनत्व वाले परतें होने के कारण तारों से चलने वाली प्रकाश किरणों में अपवर्तन होता है, ठीक है। जो अभी अपवर्तन का परिभाषा बताएं कि जब आपका प्रकाश की किरण वायुमंडल में चलती है तो अनेक प्रकार की कण होता है, उन कणों से टकरा के प्रकाश जब टकराता है तो उसका अपवर्तन होता रहता है, ठीक है। इस कारण तारे क्या होती हैं, हमें नीचे से वो टिमटिमाते हुए प्रचलित होती है, माने टिमटिमाते हुए महसूस होता है, ठीक है। चलने वाले प्रकाश की तीव्रता कभी भी बढ़ या घट जाती है और तारे टिमटिमाने लगती है, ठीक है। तो जो फ्रेंड्स आपको बताए हैं वही चीज़ यहाँ पे लिखा है। तारों का टिमटिमाना का मतलब होता है जब प्रकाश की किरण वायुमंडल में चलता है तो वायुमंडल में अनेक प्रकार के कण होते हैं, जिससे टकराने के बाद प्रकाश किरणें जो होती है उसका क्या होता है, अपवर्तन होता है। अपवर्तन होने के कारण प्रकाश कभी हमें ज़्यादा और कभी कम दिखाई देता है, जिसके कारण हमें लगता है कि तारों तारे क्या हो रहे हैं, टिमटिमा रहे हैं, ठीक है। तो किस घटना पर आधारित है, अपवर्तन पर आधारित है, इसको आप याद रखिएगा। देखिए इसमें आप पूछेगा ग्रह नहीं टिमटिमाते, तो ग्रह फ्रेंड्स होता है कि ग्रह ग्रह जो नहीं टिमटिमाता है, क्यों नहीं टिमटिमाता है, कि उसमें कोई प्रकाश नहीं होता है, ठीक है।
आपके सामने अगला नंबर का है, देखिए अग्रिम सूर्यास्त, ठीक है, सूर्यास्त मतलब जब सूर्य उगता है, विलंबित सूर्यास्त, ठीक है, यानी कि आपको अग्रिम सूर्यास्त विलंबित सूर्यास्त के बारे में बताना है। तो इसका भी मुख्य मुख्य कारण क्या है, तो ये है आपका मुख्य कारण अपवर्तन ही होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है, सूर्योदय वास्तविक सूर्य सूर्योदय से दो मिनट पूर्व तथा सूर्यास्त वास्तविक सूर्यास्त से दो मिनट बाद दिखाई देता है। इसका मुख्य कारण क्या है, क्या है, वायुमंडलीय अपवर्तन, ठीक है। यानी कि जब सूर्यास्त होता है, यानी सूर्य जब डूबता है और जब सूर्य निकलता है उस समय उससे पहले ही हमको सूर्य दिखाई देने लगता है। किस कारण से दिखाई देता है तो वो बताना है, वायुमंडल जो अपवर्तन होता है उसी के कारण ये घटना हमें दिखाई देती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपके बहुविकल्पीय प्रश्न कंप्लीट, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी आपको बताए हैं। आपको कुछ समय के बाद आपको जैसे मोटर हुआ, ठीक है, फिर इसके बाद आपका निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, ठीक है, और दाएं हाथ का बाएं हाथ का नियम, जितने भी है रसायन विज्ञान से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, आपको कुछ समय के बाद उसका भी वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर देंगे। उस वीडियो का आप जरूर देख के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा और जितने भी प्रश्न करा रहे हैं इन्हीं में से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।